आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So guys the question here is, हमें यहाँ पे IUPAC नेम बताना है इस कंपाउंड का। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो हम सबसे लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमें लॉन्गेस्ट चेन दिख रही है इस कार्बन की, जिसमें one two three four five six seven eight, eight carbon की ये चेन हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे ये दो सब्स्टिट्यूएंट्स हमारे अटैच है, ठीक है। अब ये दो सब्स्टिट्यूएंट हमारे कॉम्प्लेक्स है, इसमें देख सकते हैं इस कार्बन के साथ तीन अदर कार्बन अटैच है, तो ये हमारा टर्शरी कार्बन हो गया, ठीक है। और सिमिलरली इस कार्बन को देखें तो यहाँ पे दो अदर कार्बन अटैच है, तो ये क्या होगा हमारा सेकेंडरी कार्बन, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो प्रेफरेंस देंगे सेकेंडरी और टर्शरी में से, वो इस हिसाब से देंगे कि यहाँ पे अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में इन दोनों को अरेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे वैसे रिएक्टिविटी तो हमारी टर्शरी कार्बन की सबसे ज़्यादा होती है, क्योंकि यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप इसके पास लगे हैं वो इसका चार्ज तीन टाइम्स बढ़ा देंगे और स्टेबिलिटी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। वेयर एज यहाँ पे जो दो हमारे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप मिथाइल लगे हैं, ये इसका चार्ज टू टाइम्स बढ़ाएंगे, तो रिएक्टिविटी इसकी ज़्यादा है। पर यहाँ पे हम जो नंबरिंग करेंगे सब्स्टिट्यूएंट्स को, वो करेंगे अकॉर्डिंग टू अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर, ठीक है। तो अगर मैं नंबरिंग इस साइड से करूँ सिक्स सेवन एट, तो देखते हैं यहाँ पे जो फोर्थ और फिफ्थ पोजीशन पर हमारा सब्स्टिट्यूएंट लगा है उसको किस तरह से प्रेफरेंस देंगे। तो यहाँ पे अगर मैं फोर पे देखूँ तो ये हमारी मेन चेन हो जाएगी, उसके ऊपर भी दो सब्स्टिट्यूएंट लगे हैं। तो यहाँ पे फोर पोजीशन पर कंसिडर करूँ तो एक और दो कार्बन की हमारी चेन, तो क्या हो जाएगा वन वन डाई मिथाइल और इथाइल, ठीक है। ये हो गया मिथाइल। अब ये भी हमारा पूरा सब्स्टिट्यूएंट है, इसलिए यहाँ पे इथेन नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे आइल, इथाइल, एन हटाकर वाई एल लगा दिया, ठीक है। अब यहाँ पे फोर्थ पोजीशन पर मैं ऐसा रख सकती हूँ। अब देखिए फिफ्थ पोजीशन की बात करें तो फिफ्थ पोजीशन पर हमारा सेकेंडरी कार्बन लगा हुआ है, तो सेकेंडरी कार्बन में ये हमारी मेन चेन है, इसकी फर्स्ट और सेकंड पोजीशन ये मेन चेन और इसका भी सब्स्टिट्यूएंट है, तो ये क्या हो जाएगा फाइव पोजीशन पर वन पोजीशन पर एक मिथाइल लगा हुआ है, देन दो कार्बन की ही चेन है, तो क्या हो जाएगा इथाइल, ठीक है। अब इन दोनों में से मुझे फोर और फाइव नंबरिंग जो देनी है अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में देनी है, तो यहाँ पे देखेंगे हम कि दोनों ही हमारे एम से शुरू हो रहे हैं, पर यहाँ क्या लग रहा है डी लग रहा है, डाई, ठीक है। तो दैट्स वाई इसको हम प्रेफरेंस पहले देंगे, तो ये जो हमने नंबरिंग करी है लेफ्ट हैंड साइड से वो करेक्ट हो जाएगी, ठीक है। तो अब इसको लिखते हैं हम, ये हमारे दोनों सब्स्टिट्यूएंट्स हो गए।
अब इसका अगर मुझे IUPAC नेम लिखना है इस कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर का, तो पहले हमारे प्रीफिक्स में आएंगे सब्स्टिट्यूएंट, तो क्या आ जाएगा फोर पोजीशन पर one comma one hyphen di methyl ethyl, then five position पर हमारा दूसरा सब्स्टिट्यूएंट वन मिथाइल इथाइल। ठीक है, अब फर्दर देख उसके लिए हमारा वर्ड रूट लग जाएगा ऑक्ट और सबके बीच में सिंगल बॉन्ड है। ठीक है, तो क्या लग जाएगा एन। तो ये बन गया four one one di methyl ethyl five one methyl ethyl octane. तो यहाँ पे जो हमें ऑप्शंस दे रखे हैं उसमें देखें, जो पहला ऑप्शन है उसमें फोर पोजीशन पर आइसोप्रोपाइल लगाया हुआ है, तो फोर पोजीशन पर आइसोप्रोपाइल मतलब सेकेंडरी वाला, ये इसका कॉमन नेम है। और फाइव पोजीशन पर लगाया हुआ है हमारा टर्शरी कार्बन वाला, जिसको हम बोल सकते हैं टर्शरी ब्यूटाइल, चार कार्बन है टोटल। तो ये इन दोनों के कॉमन नेम है और कॉमन नेम में हम देखें नंबरिंग इन्होंने अरेंजमेंट इस ऑर्डर में नहीं करी कि यहाँ पे अगर आना चाहिए था हमारा, अगर हम टर्शरी को कंसिडर कर रहे हैं तो फोर और यहाँ फाइव आना चाहिए था। ठीक है, तो फोर और फाइव ये नंबरिंग भी सही नहीं है और कॉमन नेम भी है, तो इसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। ठीक है, अब आते हैं सेकंड पर, जिसपे four tertiary butyl T isopropyl octane दे रखा है। तो यहाँ पे दोनों ही हमें फोर पोजीशन पर दे रखे हैं, तो ये भी इनकरेक्ट ऑप्शन है। ठीक है, अब देखिए जो थर्ड है उसमें two methyl three propyl four tertiary butyl heptane दे रखा है कि और अरेंजमेंट भी सब्स्टिट्यूएंट की सही से नहीं की हुई है। ठीक है, तो ये भी रॉन्ग ऑप्शन है। अब आते हैं फोर्थ पे, तो हमारा ये ऑप्शन मैच कर रहा है जो हमने IUPAC नेम इसका निकाला, तो this is our correct option. I hope आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा कि इस तरह के कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर की हमें सब्स्टिट्यूएंट में अरेंजमेंट कैसे दिखानी है और कैसे IUPAC नेम इनके लिखने हैं। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।